क्यों 99% of the droppers again NEET 2025 का जब पेपर देने बैठने वाले हैं तो फेल होंगे? बहुत ही ज्यादा कड़वा सच बोलने वाली हूं इस वीडियो में। अगर हिम्मत है तो एंड तक जरूर से देखना। आज तुम्हें चैलेंज दे रहे हैं, अगर हिम्मत है ना तो इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखकर जाना। और इतना गारंटी देते हैं कि अगर एंड तक देख लिया तो फॉर श्योर आप इस 99% में नहीं होंगे, आप उस 1% में होंगे जिसका सिलेक्शन हो रहा होगा 2025 में। क्यों मैम ऐसा क्या कहने वाली हैं आप, ऐसा क्या अलग कहने वाली हैं? जो दुनिया कहती है वही तो बोलेंगी कि पढ़ लो, दोबारा से स्टार्ट कर लो, डीपीपी सॉल्व करना, तुम कंसिस्टेंट नहीं थे, तुमने इतने घंटा पढ़ा नहीं था, तुमने ये सब किया था, I know that, but still तुम फेल हुए, बट स्टिल तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ, ऐसा क्यों? ड्रॉप लेना, सबसे पहले ये बोलेंगे, ड्रॉप लेना एक बहुत ही हिम्मत वाली बात होती है यार, हर कोई बच्चा ड्रॉप नहीं ले सकता। अपनी जिंदगी का एक साल उस ड्रीम के लिए झोंक देना, और जिस ड्रीम के पीछे शायद नेक्स्ट ईयर और ज्यादा एस्पिरेंट्स बैठने वाले हैं। मे बी इस बार अगर 24 लाख बैठे थे तो अगले साल हो सकता है 26 लाख बैठे, 28 लाख बैठे, अगले साल कंपटीशन और ज्यादा होगा। बट फिर भी ड्रॉप लेना, ये सोचना, अपने पेरेंट्स से लड़ना, अपने रिश्तेदारों को जवाब देना, अपने फ्रेंड्स जो आपके साथ थे वो आगे नेक्स्ट डिग्री में चले गए, आप वहीं के वहीं हैं, ये फैसला लेना इजी नहीं होता। बट अगर आपने ये फैसला लिया है तो I don't want कि आप इस 99% में लाई करें। I want आप उस 1% में हो जिसका सिलेक्शन उसके ड्रीम कॉलेज में हो रहा हो। सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगी कि क्या आपने आइडेंटिफाई किया कि कहां कमी रही? क्या आपकी प्रिपरेशन में कमी थी? क्या आपकी प्रिपरेशन स्टार्ट करने के टाइम में प्रॉब्लम थी, यानी कि आपने शायद let start किया, या आपने रिवीजन प्रॉपर नहीं किया, या आपने मॉक टेस्ट नहीं दिया? What was the mistake? या सिंपली ये सब किया था, सिर्फ लास्ट मोमेंट पे अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं दिखा पाए थे। मे बी एंजाइटी हो रहा होगा, मे बी हाथ पैर फूल रहे होंगे, यूजुअली ऐसा होता है। मैंने कई नीट एस्पिरेंट्स को पढ़ाया है एंड मेंटर किया है, इतने अच्छे अच्छे बच्चे जो मॉक टेस्ट में बहुत अच्छा स्कोर करते हैं, 650 प्लस तक स्कोर कर रहे होते हैं, लास्ट मोमेंट पे जाकर क्यों सेल्फ कंट्रोल, एंजाइटी हैंडल नहीं कर पाते हैं। ये गलत बात नहीं है, एंजाइटी होना ये कोई बुरी बात नहीं है। एंजाइटी के ऊपर कंट्रोल ना कर पाना ये भी कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि ये किसी ने सिखाया ही नहीं ना। इसके साथ तो हम अकेले ही लड़ रहे थे, इसके बारे में तो किसी ने बताया ही नहीं मैम, ये तो किसी चैप्टर में पढ़ाया ही नहीं, ये तो किसी यूट्यूब सेशन में कवर हुआ ही नहीं, ये तो किसी कोर्स में बताया ही नहीं गया। तो फिर मैम इसके ऊपर कैसे वर्क करें? हर कोई बता देता है कि तुम इतने मॉक टेस्ट लगा लो, तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लो, तुम यहाँ से पढ़ लो, तुम हजार हजार क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, ये सब हर कोई बता देता है। बट अपने ऊपर काम कैसे करना है, अपने एंजाइटी के ऊपर काम कैसे करना है, अपने टाइम मैनेजमेंट के ऊपर काम कैसे करना है, और इन सबसे हटकर सिलेक्शन कैसे लेना है, ये कोई नहीं बताता है। I am there for you, your Didu is there for you. आज से आप मुझे अपनी बड़ी बहन मानिए, मैं आपकी एक बड़ी बहन बनके चाहती हूँ, सच में चाहती हूँ कि आपका नीट 2025 में सिलेक्शन हो जाए। तो उसके लिए मुझे आपका साथ चाहिए होगा। सफर ज्यादा हसीन नहीं होगा, आज ही आपको बता देते हैं। ये सफर नीट 2025 तक पहुंचने का, इसको क्रैक करने का ज्यादा हसीन नहीं होगा। हर मोड़ पर, हर वक्त ऐसा लगेगा कि पीछे आ जाए, बट आपको मेरा साथ नहीं छोड़ना है, आपको हमारी कंप्लीट डॉक्टर्स अड्डा टीम का साथ नहीं छोड़ना है। आप इस चैनल पर रहिए, आप इस चैनल का कंटेंट देखिए, आप उसके बाद मॉक टेस्ट दीजिए, देन यू विल रियलाइज कि ये जो सीढ़ियां बनाई है ना मैंने, ये आपके ड्रीम कॉलेज तक आपको लेकर जाएंगी फॉर श्योर बेटा। बट उसके लिए इस टाइम शायद तुम अभी पहली सीढ़ी पर हो, शायद तुमने अभी अभी फेलियर को देखा है, बहुत करीब से देखा है। हो सकता है आप सेकंड टाइम ड्रॉप लेकर अब प्रिपरेशन स्टार्ट करें, हो सकता है आपका फर्स्ट ड्रॉप हो। इवन कि मैं ये बोलूंगी फर्स्ट ड्रॉप से ज्यादा हार्ट ब्रेकिंग होता है सेकंड ड्रॉप लेना, बहुत हिम्मत वाली बात है। बट खुद पर भरोसा रखना पड़ेगा। मेक श्योर दैट कि आप इसको कमी, इसमें कोई कमी नहीं आने दे रहे, क्योंकि यार लोग तुम पर ट्रस्ट नहीं करेंगे। इवन कि देयर आर सम टाइम्स बेटा जब आपको ऐसा लगेगा कि लाइफ में शायद मम्मी पापा भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, बट तुम्हें अपने आप पर भरोसा रखना पड़ेगा, तुम्हें खुद पर ट्रस्ट दिखाना पड़ेगा। बिकॉज अगर तुम खुद पर ट्रस्ट नहीं दिखाओगे तो लोग तो तुम पे वैसे भी ट्रस्ट नहीं कर रहे ना। तो इसलिए सबसे पहले ये फेलियर से मोटिवेशन तक का सफर, ये आज की वीडियो होनी चाहिए तुम्हारे लिए। मोटिवेशन एक दिन मैंने दे दिया कि नेक्स्ट डे फिर से मोटिवेशन ढूंढोगे नहीं, एक बार अपने आप को समझा लो। देखो अभी इस, इस वक्त यहां पर हो, है ना, अभी आज अपने आप को समझा लो कि सेकंड सीढ़ी पर चढ़ना है कि नहीं चढ़ना है, सेकंड स्टेप पर आगे जाना है कि नहीं जाना है। अगर नहीं जाना तो यहां से एग्जिट हो जाओ।
बट अगर दिमाग में बिठा लिया है कि चढ़ना है, ऊपर तक पहुंचना है, डॉक्टर बनना है, डॉक्टर का टैग लगाना है, लोगों की हेल्प करनी है, तो सेल्फ मोटिवेटेड रहना सीखो। First of all you should be self motivated always. There, there is going to be the time, एक ना एक दिन ऐसा आएगा जब आपको ऐसा लगेगा कि शायद मैं किसी ऐसे गोल के लिए भाग रहा हूं या भाग रही हूं जो अचीवेबल नहीं है। बट आपको एक चीज याद रखना है, the word impossible itself says that I am possible. So there is nothing बेटा जो पॉसिबल नहीं है, सब कुछ पॉसिबल है, बस यस आपका डेडिकेशन चाहिए होगा। Once you are covering this step and you are motivated enough, then you have to identify. Yes, identify करना पड़ेगा कि क्या कमियां रही थी पिछले साल, किस चीज में कमी रही थी, उसके ऊपर हमें वर्क करना है। And you have to answer yourself even in the comment section of this video, what different this time. इस बार आप क्या डिफरेंट करेंगे जो आपने लास्ट टाइम आइडेंटिफाई किया, आपने गलत किया। चाहे मैं बोलूं आपने प्रैक्टिस में कमी करी, तो इस बार आप प्रैक्टिस के लिए क्या डिफरेंट करने वाले हैं, आप कितने क्वेश्चंस और एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करने वाले हैं। शायद ऐसा हो सकता है कि आपने रिवीजन नहीं किया, तो इस बार आप रिवीजन में क्या डिफरेंट करने वाले हैं। You can even ask me in the chat box. आप कमेंट में कमेंट कीजिए जो भी आपका प्रॉब्लम था, I will try to resolve your problem making a video on it. Next, you have to follow the single source. There are students who follow multiple sources, multiple books. कभी भी सिलेक्शन नहीं होगा बेटा। टॉपर के मुंह से सुन लेना जाकर, हमेशा टॉपर स्टिक रहता है एक सोर्स पर। ऐसा नहीं है कि 10 बुक्स पढ़ने से सिलेक्शन होगा, एक बुक को ही बार-बार पढ़ोगे ना तो सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक टीचर से बार-बार पढ़ोगे सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। 10 टीचर से जाकर पढ़ोगे, 10 टीचर 10 क्वेश्चन करवाएंगे, 10 क्वेश्चन में से आपको कितना याद रहेगा? कुछ भी नहीं। वाई सो? क्योंकि हर टीचर का पढ़ाने का तरीका अलग होता है। आप एक टीचर जिसके साथ भी आपका ट्यूनिंग सही बैठ रहा है, आप उसकी क्लासेस में आइए, डेली आइए। ऐसा नहीं कि एक दिन आए अगले दिन नहीं आए, उससे अगले दिन आए उससे अगले दिन नहीं आए, नहीं। नीट मांगता है consistency, which is very very important. Frequent revision plus mocks is important. NEET का जो सिलेबस है वो बहुत वास्ट है, इसमें 11th और 12th दोनों आता है। यू नीड फ्रीक्वेंट रिवीजन। अगर रिवीजन नहीं करोगे कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, eventually you will die out. आपको ऐसा लगेगा कुछ भी नहीं आता है। So you have to work here. Even mock test देने के बाद यू हैव टू एनालाइज। सब यही बोलते हैं मैम आप क्या डिफरेंट बोल रहे हो, एनालाइज कैसे करते हो?
क्वेश्चन देखते हो, ये वाला सॉल्व नहीं हुआ, इसका सोल्यूशन ये होगा, उसको एनालाइजेशन नहीं कहते हैं बेटा। एनालाइजेस, आप कॉन्सेप्ट देखो, इस कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम आ रही है, उस कॉन्सेप्ट के ऊपर ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चंस लगाओ। अगर नहीं मिल रहा है ना, क्वेश्चंस खुद बनाओ। जितने क्वेश्चंस तुम खुद से पूछोगे उतना ही तुम उस कॉन्सेप्ट में पक्के होते जाओगे। डाउट पोर्टल के ऊपर डाउट्स पोस्ट करो ना यार, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर डाउट्स डालो, राइट। देन उसके बाद अगर हम बात करें लास्ट स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट, जब आप तुम पेपर देने जाने वाले हो, जब तुम उस दौर में पहुंच चुके हो जब एग्जाम आने वाला है, उस टाइम पर बहुत सारे बच्चों के हाथ पैर फूलते हैं, परेशान होते हैं, कॉन्फिडेंस गेन नहीं होता है, और एक ही चीज आता है, बायो हो जाएगा, केमिस्ट्री भी मैम थोड़ा बहुत कर लेंगे, फिजिक्स में न्यूमेरिकल्स नहीं हो रहे हैं। तो वो तो तुम्हें यहाँ पे आइडेंटिफाई करना था ना कि फिजिक्स में न्यूमेरिकल्स क्यों नहीं हो रहे हैं। बेटा जिस टॉपर के न्यूमेरिकल्स हो रहे हैं वो कुछ अलग पढ़ रहा है, वो भी वही फिजिक्स पढ़ रहा है, बस आप जैसे पढ़ रहे हो वो शायद तरीका सही नहीं है। प्लीज एक बार मुझे बताइएगा, बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स में से कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिससे सबसे ज्यादा डर लगता है? उसके बाद हम उसके ऊपर चर्चा करेंगे, बात करेंगे, बिकॉज कनेक्टेड रहना बहुत जरूरी है यार। अगर आप यहां तक ड्रीम कॉलेज तक पहुंचना चाहते हो, अगर आप एक फिगर सोच के बैठे हो 10 से 12 घंटे पढ़ना पड़ेगा तभी सिलेक्शन होगा, आज बता देती हूँ बेटा, ऐसा नहीं है। 10 से 12 घंटे कॉपी खोल के बैठे हो, बुक खोल के बैठे हो, दिमाग में कुछ नहीं घुस रहा। अरे किसको दिखावा कर रहे हो यार, किसके लिए दिखावा कर रहे हो? मत करो प्लीज, मत करो। इफेक्टिव 7 टू 8 घंटे पढ़ो। इफेक्टिव मतलब जब माइंड वहां पे है, पढ़ने की तरफ है। जितनी भी डिस्ट्रैक्शंस हैं प्लीज दूर कीजिए। Finally keep following us, for sure you are going to be a future doctor, and there will be a day when you will be standing here next to me on Doctors Adda247, and you will be motivating students कि यार ऐसे ऐसे गलतियां करी थी मैंने, तुम मत करना। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ बढ़िए, सिलेक्शन जरूर होगा। Don't forget to like the video as well.